जया हिंत अगर आप pensioner है या family pensioner है तो आप लोग के लिए बहुत बरी update लेकर आया हूँ जी हाँ आप लोग के लिए बहुत बरी update लेकर आया हूँ अभी आप देख रहे हैं कि मैं PCDA की official website पर हूँ और PCDA ने आज आप लोग का pension revision table जारी किया जी हाँ आप लोग के लिए बरी तो अभी मैं आपको ये टेबल पर लेकर आ गया हूं तो ये टेबल आपका है जुलाई 2019 से लेकर अक्टूबर 2022 तक के लिए टेबल जाड़ी गिया है किया गया है फाइनल वारूपी पेंशन टेबल पबलिश्ट तो चलिए आप किसका कितना पेंशन है और कितना बढ़ोती ह होगा उसके भी सेमें बतायता हूं तो सबसे पहले आपका सिरियल नमर हो गया उसके बाद सिपाही रैंक से अगर आप हैं अगर आपका सर्विस 16 साल है अगर आपका बेसिक पेंशन 16,925 रुपिया है तो आपके पेंशन में कितना बढ़ोती होगा वो मैं बतायता हूं तो आपके पेंशन में 3,050 रुपिया की बढ़ोती होगा जो कि आपका टोटल पेंशन 19,975 रुपिया हो जाएगा अगर आप सिपाही रैंक से हैं अगर आपका सर्विस 17 साल है अगर आपका बेसिक पेंशन आपका 17,139 है तो आपके पेंशन में 4,196 रुपिया की बढ़ोती होगी और 21,025 रुपया आपका पिंशन हो जाएगा इसके बाद अगर आप नायक हैं अगर 16 साल सर्विस है तो अगर आपका बेसिक पिंशन 19,127 रुपया है तो आपका बढ़ोती होगा 1,911 रुपया तो टोटल पिंशन आपका हो जाएगा 21,015 रुपया इसके बाद अगर आप हवलदार हैं और 17 साल आपने सर्विस किया है अगर बेसिक पिंशन आपका 19,530 रुपया है तो आपका कितना बढ़ोती होगा 238 रुप हो जाएगा इसके बाद अगर आप हवलदार हैं 24 साल सर्विस किया है बेसिक पिंशन आपका 20,692 रुपया है तो टोटल बढ़ोती होगा तो टोटल पिंशन आपका 23,650 रुपया होगा इसके बाद मैं अगले वीडियो में आप लोग के लिए एरियर के विसाह में बताओ होगा तो चली आज की वीडियो में नहीं तब तक लिए जाहिए जय भरत